नमस्कार, bihar tak देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं आशीष अभिनव और हमारे साथ हमारे सहयोगी इंद्रमोहन। रुपौली में उपचुनाव होना है और उपचुनाव इसलिए महत्वपूर्ण क्योंकि यहां दो किरदार ऐसे हैं जो लोकसभा चुनाव में एक दूसरे के धुर विरोधी थे। pappu yadav के लिए बीमा भारती ने जिस तरीके से चुनाव में उनके खिलाफ चुनाव लड़ते हुए प्रचार किया और pappu yadav को हराने के लिए rjd के तमाम नेता चुनावी मैदान में उतरे, इससे ऐसा लग रहा था कि pappu yadav इस गेम से बाहर हो जाएंगे, लेकिन अकेले दम पर चुनाव लड़ते हुए pappu yadav ने पूर्णिया लोकसभा सीट अपने नाम कर ली। अब सवाल यह है कि रुपौली में विधानसभा उपचुनाव होने हैं और rjd ने टिकट दे दिया है लोकसभा चुनाव में pappu yadav से हारने वाली बीमा भारती को, तो अब बीमा भारती क्या करेंगे? राजनीति का फलसफा देखिए, राजनीति का वक्त का तकाजा देखिए कि pappu yadav से मुलाकात करने के लिए बीमा भारती पहुंची और समर्थन मांगा, आशीर्वाद भी मांगा। इंद्रमोहन सर, इस मुलाकात को कैसे देख रहे हैं? आखिरकार बीमा भारती को pappu yadav के पास आना ही पड़ा, क्या उनके बिना पूर्णिया की राजनीति या विधानसभा उस क्षेत्र की राजनीति संभव नहीं है? इसलिए
बिल्कुल, फिलहाल तो पूर्णिया में बिना pappu yadav के आप राजनीति कर नहीं सकते। pappu yadav का जन समर्थन बहुत ज़्यादा है, चूंकि अभी अभी उन्होंने लोकसभा चुनाव जीता है तो विधानसभा चुनाव को भी वो प्रभावित करेंगे। इतना ही नहीं, रुपौली में वो विधान अगर देखें तो उस क्षेत्र में उनका वोट जो है वो ज़्यादा है, तो यानी वो वहाँ भी चुनाव जीत रहे थे। और कुल मिलाकर बीमा भारती को वोट ही क्या है, अगर बीमा भारती और pappu yadav देखें तो पाँच लाख से ज़्यादा वोटों से वो चुनाव हारी हैं pappu yadav से। लेकिन इसमें दूसरी बात ये भी है कि अभी तक रुपौली विधानसभा के उपचुनाव को लेकर क्या आपने Tejashwi को पिछले सात दिनों में देखा है?
हम्म।
क्या Tejashwi मीडिया के सामने दिखे हैं? rjd का कैंडिडेट वहां पर बीमा भारती हैं, लेकिन Tejashwi यादव नहीं दिखे। इसका मतलब क्या है? क्या Tejashwi वहां प्रचार के लिए नहीं जाएंगे? Tejashwi बिहार में हैं भी या नहीं है, इस पे लेकर भी संशय है। हमारे सूत्र ये कहते हैं कि Tejashwi यादव चुनाव के बाद अपने इलाज के लिए बाहर जा चुके हैं, वो शायद देश में भी नहीं है, जो हमारे सूत्र कहते हैं। हालांकि हम इसे कंफर्म अभी नहीं मानते कि इस तरीके की खबर कंफर्म नहीं हुई है, लेकिन वो देखे फिलहाल नहीं गए। कहा यह भी जा रहा है कि अगर रुपौली में चुनाव है तो Tejashwi को प्रचार करना चाहिए था बीमा भारती के लिए, क्योंकि बीमा भारती के प्रचार में अगर आपको याद होगा पूर्णिया में Tejashwi ने यह भांप लिया था कि यहाँ चुनाव pappu yadav जीत सकते हैं, तभी उन्होंने कह दिया कि आप अगर इंडिया गठबंधन को वोट नहीं दे रहे हैं तो आप एनडीए को दे दीजिए, pappu yadav को मत दीजिए।
हम्म। हम्म।
लेकिन इन सबके बीच अगर कहें तो जो त्रिकोण बना उसमें कोई फंसा है तो वो Tejashwi यादव है। Tejashwi अब साइड हो गए, क्योंकि Tejashwi को पता है कि pappu yadav और बीमा भारती ने अगर आपस में बातचीत कर ली तो ये मुकाबला वहां दिलचस्प हो जाएगा और बीमा भारती चुनाव जीत सकती है। जेडीयू ने अपना कैंडिडेट वहां दे दिया है, वो लगातार प्रचार कर रहे हैं। जेडीयू की वो सिटिंग सीट रही है, भले ही वहां bima भारती चुनाव जीती, वो जेडीयू से चुनाव जीती थी, वो आरजेडी में गई हैं, तो इसलिए वो सिटिंग सीट जेडीयू की रही।
आरजेडी में बाद में शामिल। हम्म।
जेडीयू चुनाव प्रचार में जुटी हुई है, जेडीयू लगातार चुनाव प्रचार कर रही है, क्योंकि जेडीयू सीट को जीतकर यह भी मैसेज देना चाहती है कि हमारे हक में अभी भी जनता है।
हम्म।
और pappu yadav के लिए समझ, देखिए pappu yadav की राजनीति जो लोग समझते हैं वो भी कभी-कभी बड़े अचंभे में रह जाते हैं, क्योंकि pappu yadav ने चुनाव जीतने के बाद ये कहा कि उनकी ना Tejashwi से बातचीत हुई, ना लालू यादव से कोई बातचीत हुई, उनकी मुलाकात प्रियंका गांधी से हुई। स, स, हाँ, सदन में जिनसे भी मुलाकात हुई होगी हुई होगी, लेकिन रुपौली में कैंडिडेट आरजेडी से है।
टॉप लीडरशिप से हुई।
अगर bima भारती ने मुलाकात कर लिया, आशीर्वाद ले लिया और pappu yadav ने यह कह दिया कि ठीक है हम अपना कैंडिडेट नहीं दे रहे, हम अपने कार्यकर्ताओं को कहेंगे कि आपके लिए वोट करें, जनता को मैसेज करेंगे कि वो इंडिया गठबंधन के कैंडिडेट bima भारती के लिए वोट करें, तो वहां का माहौल बदल जाएगा।
नहीं, मतलब एक सवाल, हाँ, हम्म, वही सवाल है।
लेकिन क्या ये इतना आसान है? क्या ये ये वो करेंगे? क्योंकि Tejashwi यादव ने जिस तरीके से pappu yadav के खिलाफ चुनाव प्रचार किया, तो pappu yadav इतनी जल्दी कैसे भूल सकते हैं कि bima भारती को सिंबल जो है लालू यादव और Tejashwi यादव ने ही दिया है।
हम्म।
वो इंडिया गठबंधन का कोई ऐसा सिंबल थोड़ी है, वो तो आरजेडी का सिंबल है। वो पहले कह रही थी कि चुनाव नहीं लड़ेंगे, उसके बाद उन्हें बुलाकर सिंबल दे दिया गया है, अब वो चुनावी मैदान में है। तो क्या, हालांकि राजनीति में कुछ भी संभव है।
नहीं, लेकिन एक सवाल यहां पे यह है कि अगर Tejashwi यादव, जैसा कि आपने कहा कि वो भांप गए थे कि pappu yadav चुनाव जीत रहे हैं, यानी में, यानी पूर्णिया में उनकी धाक इस तरह से जमी हुई है, अब अगर विधानसभा चुनाव के दौरान आरजेडी को यह लगता है कि बिना pappu yadav के समर्थन के विधानसभा वो चुनाव नहीं जीत सकती हैं bima भारती, तो क्या आरजेडी की तरफ से ये कोशिश की जाएगी pappu yadav को अप्रोच करने की? हालांकि bima भारती खुद अगर उन्होंने मुलाकात की है, लेकिन आरजेडी के किसी नेता का कॉल जाएगा क्या? लालू प्रसाद का कॉल जाएगा, Tejashwi का कॉल जाएगा?
देखिए, ऐसे चांसेस मुझे कम लगते हैं, क्योंकि pappu yadav लालू यादव के घर गए थे, Tejashwi यादव से मुलाकात की थी, सारी बात हो गई थी और उसके बाद पूर्णिया में क्या कुछ हुआ ये पूरे देश ने देखा।
हम्म।
तो ऐसे में क्या उन्हें फिर से कॉल जाएगा, ऐसा लगता नहीं है। और इसी चीज को मैनेज करने के लिए, क्योंकि ये पता था bima भारती को भी कि जो बड़े नेता हैं आरजेडी की वो तो मैनेज नहीं करेंगे, तो जरूरी है कि क्यों ना खुद, क्योंकि कैंडिडेट खुद bima भारती हैं, अगर यहाँ bima भारती चुनाव हारती हैं तो लगभग उनका राजनीतिक करियर खत्म होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि अब वो सीट pappu yadav के पास है, अगली बार अगर pappu yadav अप्रोच करेंगे कि इंडिया गठबंधन से वो सीट उनको दे दी जाए तो वो सीट pappu yadav को दी जा सकती है।
हम्म, बिल्कुल। दी जा सकती। हम्म
तो ऐसे में bima bharti का कैरियर क्या होगा ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा ना।
हम्म बिल्कुल।
उनको चुनाव जीतना जरूरी है, वो उसको आखिरी चुनाव के तौर पर देख रही हैं कि इसके लिए चाहे जो भी करना पड़े, क्योंकि इसे आप देखिए कि अगर वो pappu yadav से मिलकर कह रही है तो ये बिल्कुल वक्त की नजाकत है जिसे उन्होंने देखा, समझा और वो समझ गई हैं कि अगर pappu yadav ने प्रचार किया तो वो चुनाव में टक्कर दे पाएंगी, वरना जेडीयू उस सीट को फिर से वापस अपने पास रिटेन कर देगी।
हम्म तो आपको क्या लगता है bima bharti के लिए क्या लालू प्रसाद यादव और Tejashwi यादव pappu yadav को अप्रोच करेंगे? क्योंकि रुपौली विधानसभा उपचुनाव सिर्फ उपचुनाव नहीं है, एक तरीके से आप समझिए तो इसे सेमीफाइनल भी आप कह सकते हैं। और सीमांचल में क्या pappu yadav की स्थिति है, इससे यह भी स्पष्ट होगा, और आरजेडी की क्या वाकई विधानसभा में मजबूत स्थिति है, मजबूत ताकत है, इसका भी थोड़ा सा आकलन 2025 से पहले जरूर हो जाएगा। आपको क्या लगता है कमेंट कर हमें जरूर बताइए और बिहार की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए bihar tak.